हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होपफुली फाइन होंगे। तो एक और वीडियो लेकर हम आपके सामने प्रेजेंट हैं। इस वीडियो में क्या डिस्कस करने वाले हैं? इस वीडियो में रोजाना की तरह nifty, banknifty और फाइनेंशियल nifty के लेवल्स डिस्कस करने वाले हैं। हम ये डिस्कस करने वाले हैं कि कल जब twenty fourth of Jan Tuesday को हमारा मार्केट ओपन होगा तो हम अपने मार्केट्स को कैसे अप्रोच करें, क्या support एंड क्या resistance के लेवल होंगे, कैसे हम उसे साढ़े तीन बजे तक लॉजिकली ट्रेड कर पाएँ, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिटेल और सिंप्लीफाइड वे में डिस्कस करेंगे। इन शॉर्ट कल की मार्केट की प्रिपरेशन करेंगे। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो हमारी प्रिपरेशन रहती है वो रोजाना की तरह दो पार्ट में डिवाइडेड रहती है। पहले पार्ट में हम ग्लोबल मार्केट का मूड या सेंटीमेंट जानने का ट्राई करते हैं, क्योंकि जो ग्लोबल मार्केट का मूड है या जो सेंटीमेंट है वो हमें ये बता सकने में इनेबल है कि कल जो हमारी मार्केट है वो कहाँ खुल सकती है, गैप अप खुल सकती है, गैप डाउन खुल सकती है या फ्लैट खुल सकती है। बट ऑब्वियस है हम खुलने के बाद साढ़े तीन बजे तक ओपन रहते हैं और सिर्फ on the basis of global market हम साढ़े तीन बजे तक तो ट्रेड नहीं कर सकते। कल लोग क्या करते हैं, ग्लोबल मार्केट स्ट्रॉन्ग दिखता है कॉल बाय कर लेते हैं, वीक दिखता है पुट बाय कर लेते हैं। Again it's a very poor kind of approach. जो ग्लोबल मार्केट है सिर्फ ओपनिंग डिसाइड करने में हेल्प करती है, रेस्ट साढ़े तीन बजे तक हम कैसे ट्रेड करेंगे, कहाँ पर हम जाएंगे, क्या हमारे लेवल्स होंगे, ये सारी चीज़ें हमारी लेवल्स डिसाइड करती हैं कि पूरे दिन साढ़े तीन बजे तक हमारे मार्केट की क्या डायरेक्शन रहने वाली है। तो इसलिए हम पहले पार्ट में ग्लोबल मार्केट के मूड या सेंटिमेंट को रीड करेंगे एंड सेकेंड पार्ट में हम लेवल्स को डिस्कस करेंगे। ठीक है, उससे पहले देख लेते हैं कि आज के मार्केट में क्या हुआ, एक क्विक रिकैप, रिकैप कर लेते हैं और ये भी देख लेते हैं कि कल जो हमने लेवल्स दिए थे उसमें कहाँ पर आज एंट्री बनी थी, हम उसे कैसे डील कर सकते थे, फिर हम कल की प्रिपरेशन करते हैं। तो अगर हम देखें जो nifty है वो अराउंड हाफ परसेंट पॉजिटिव बंद हुई है आज, 90 पॉइंट्स, और जो banknifty है वो 0.74% चार बयालीस हज़ार आठ सौ इक्कीस बंद हुई है। कल की वीडियो में हमने कहा था जो फ्राइडे की क्लोजिंग में banknifty की एक पॉजिटिव थिंग थी वो ये थी, चाहे छः पॉइंट ही सही बट बयालीस पाँच सौ के ऊपर बंद होके गई थी और आज फॉलोअप रैली आई है। अच्छी बात है, banknifty ने बयालीस साढ़े सात सौ के लेवल के ऊपर भी क्लोजिंग दे दी है, जिसमें फर्दर स्ट्रांगनेस की तरफ इंडिकेशन दे रहा है। तो अगेन banknifty जो है वो आउट परफॉर्म करने लग गई है nifty 50 को। उसके पीछे का रीज़न एक ये भी हो सकता है कि जितने बैंक्स के रिजल्ट आए हैं इस बार क्वार्टर में सबके एक्सपेक्टेशन से बेटर आए। आईसीआईसीआई बैंक हो गया, एक्सिस हो गया, आईडीबीआई, तो यानी जितना भी ओवरऑल सेंटीमेंट है regarding banking sector it's a काफ़ी पॉजिटिव काइंड ऑफ सेंटीमेंट, तो वो भी इस रैली को ड्राइव करने में हेल्प कर रहा है। तो अगर ऐसे ही जो रिजल्ट्स हैं वो इन एक्सपेक्टेशन आते रहे या उससे बेटर आते रहे तो वी कैन एक्सपेक्ट कि banknifty दोबारा अपने ऑल टाइम हाई को टच करने आ सकती है। ठीक है, अब अगर हम देखें कहाँ पर लेवल्स बने थे तो ये banknifty का चार्ट ओपन है। हमने अगर आप लास्ट वीडियो से क्रॉस चेक करोगे तो एक लेवल दिया था 42,750 से 42,834 का एक जोन था। तो अगर हम देखें ये आज की पहली कैंडल है, उसके ऊपर ही खुली थी और काफ़ी कन्विंसिंग क्लोजिंग दी थी। उसके बाद हम बाय कर सकते थे। फोर्टी थ्री थाउजेंड हमारा पहला टारगेट होता, ऑब्वियस है, जो हमारा सक्सेसफुली अचीव हुआ है। फोर्टी थ्री थाउजेंड पे आके इसने सेकंड कैंडल में शूटिंग स्टार बनाया, हम पुट बाय कर सकते थे। फोर्टी टू सेवन फिफ्टी से forty two eight thirty four का जोन हमारा टारगेट होता, जो हमारा सक्सेसफुली अचीव हो गया है। तो दो एंट्री बनी थी, एक बाई की बनी थी पहली कैंडल के बाद, एक सेकेंड कैंडल के बाद पुट की बनी थी, बियरिश बनी थी। दोनों ने आज सक्सेसफुली टारगेट अचीव करे। ये मैंने थर्टी मिनट में बताया। इफ़ आप पंद्रह मिनट को यूज़ करते हो तो उसमें भी आप यही कर सकते थे। पंद्रह मिनट में भी आप देखोगे तो तिरालीस हज़ार पे डार्क क्लाउड कवर बनने के बाद एंट्री बनी थी। Dark cloud cover is a candlestick pattern जो ये इंडिकेट करता है कि बियर कमबैक कर चुका है, it's a good time to sell, और उसने अपने टारगेट अचीव किए हैं। और मॉर्निंग में पहली एंट्री बनी थी जब ये दो candle kind of bullish engulfing थी जो support के ऊपर बनी थी, तब आप बाय कर सकते थे और फोर्टी थ्री थाउजेंड टारगेट होता। तो ऑलमोस्ट दोनों टाइम फ्रेम में सेम एंट्री बनी है, दो एंट्री बनी है, कॉल बाय की एक पुट बाय की, दोनों ने सक्सेसफुली टारगेट्स को अचीव किया है। तो ये आज के मार्केट का क्विक रिव्यू था। अब देखते हैं कि कल के मार्केट की क्या प्रिपरेशन है। पहले ग्लोबल मार्केट को एक बार देख लेते हैं। ग्लोबल मार्केट का मूड फ्राइडे भी अच्छा था। यूएस की मार्केट काफ़ी स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग देके गई थी, खासकर नैस्डैक तीन परसेंट के आसपास अब थी। आज के मार्केट में फॉलो अप रैली दिख रही है। नैस्डैक अगर आप देखोगे तो डेढ़ परसेंट के आसपास पॉजिटिव है, एक सौ सत्तर पॉइंट पॉजिटिव है। और जो डाउ है ढाई सौ पॉइंट के आसपास पॉजिटिव नज़र आ रही है। तो हम ये कह सकते हैं वीकली क्लोज स्ट्रॉन्ग नोट पे किया था ग्लोबल मार्केट ने। आज वही फॉलोअप रैली हमें दिख रही है। आज भी ग्लोबल मार्केट का मूड काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। आज जो nifty में रैली आई, banknifty ने पार्टिसिपेट किया, nifty आईटी ने पार्टिसिपेट किया। आ, हम उम्मीद कर सकते हैं जैसे कि नैस्डैक का भी सेंटीमेंट दिख रहा है, साथ में जो आज आईटी शेयर्स हैं काफ़ी अच्छे लेवल्स को ब्रेक करके पॉजिटिव नोट पे बंद हुए हैं। तो कल भी अगर nifty में रैली आएगी तो आईटी सेक्टर का उसमें एक मेजोरिटी कंट्रीब्यूशन होगा। तो अगर आप देखें तो ग्लोबल मार्केट का मूड पॉजिटिव है। और अगर हम ये देखें कि सिंगापुर स्टॉक एक्सचेंज पे जो nifty के फ्यूचर है वो कहाँ पर ट्रेड हो रहे हैं, तो एटीन थ्री ज़ीरो थ्री पे ट्रेड हो रहे हैं करंटली, जो यहाँ से अराउंड 180 पॉइंट की गैप अप ओपनिंग दिखा रहा है। तो काफ़ी बड़ी गैप अप ओपनिंग अभी तक का डाटा दिखा रहा है, बट ये हम कल ही ऑब्वियसली देख पाएंगे। और अभी पूरी ग्लोबल मार्केट बची है क्योंकि जो यूएस मार्केट अराउंड एक दो बजे बंद होती है। तो अभी का अगर हम एनालिसिस करें तो एक अच्छी खासी गैप अप ओपनिंग की तरफ हमें इंडिकेशन मिल रही है, बट उम्मीद इतनी नहीं कर सकते बिकॉज़ अगर इतनी गैप अप ओपन हो भी गई nifty बाई चांस तो अगेन बात वही आएगी कि अट्ठारह ढाई सौ के लेवल के ऊपर ये तो दिखा रहा है ओपन हो जाएगी, बट सवाल वही है क्या सस्टेन करेगी। तो ये देखना बड़ा इंटरेस्टिंग होगा कि कल जब अट्ठारह ढाई सौ का लेवल का इनकाउंटर अगर nifty करती है, जैसा कि अभी एक्सिस nifty दिखा रही है कल एनकाउंटर होना चाहिए nifty और अट्ठारह ढाई सौ का, तो सवाल यही बना रहेगा क्या उसे गेन कर पाती है जो पिछले दो तीन अटैम्प्ट में नहीं कर पाई है। अगर गेन कर पाती है तो वी कैन विटनेस अट्ठारह ढाई पाँच सौ और साढ़े सात सौ के लेवल, बट वो कल ही पता लगेगा। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग गेन है, डे है, क्योंकि जैसा गैप अप ओपनिंग दिख रही है इसका मतलब nifty अट्ठारह ढाई सौ के ऊपर ओपन होगी, banknifty तिरालीस हज़ार के ऊपर ओपन होगी जो आज का resistance था। अब सवाल वही है, ओपन तो हो जाएंगी, क्या सस्टेन करेंगी वो हमें कल के मार्केट से ही पता लगेगा। तो इंटरेस्टिंग फेस ऑफ है कल मार्केट में nifty banknifty दोनों का, साथ में फाइनेंशियल nifty की एक्सपायरी भी है, आ, उसके लिए भी बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल है। आ, अगर हम देखें अट्ठारह हज़ार आठ सौ एटी सेवन के अराउंड कहीं बंद हुई है, उन्नीस हज़ार एक क्रूशियल लेवल है। तो कल का फेस ऑफ यही होगा क्या उन्नीस हज़ार के ऊपर क्लोज दे पाती है या नहीं दे पाती। तो फाइनेंशियल nifty के लिए कल उन्नीस हज़ार का क्रूशियल लेवल होगा। तो ये था। अब एक बार देखते हैं कि लेवल्स क्या होंगे, क्योंकि वो लेवल्स ही हमें साढ़े तीन बजे तक सस्टेन करा सकते हैं। तो nifty से स्टार्ट कर लेते हैं। nifty का support आ रहा है अट्ठारह हज़ार से अट्ठारह हज़ार उनपचास का एक जोन है, सत्रह साढ़े सात सौ और सत्रह पाँच सौ। resistance अट्ठारह ढाई सौ से अट्ठारह टू सेवेंटी नाइन का जोन है और अट्ठारह पाँच सौ का जोन लेवल है। अब दो टाइप की एंटिटी हो सकती है मार्केट में, एक ऑप्शन सेलर हो सकता है, एक ऑप्शन बायर हो सकता है। दोनों के प्रोस्पेक्टिव से हम एक बार रीड करके देख लेते हैं। If you are an seller तो अट्ठारह पाँच सौ के ऊपर वाली कॉल सेल कर सकते हैं, सत्रह साढ़े सात सौ के नीचे वाली पुट सेल कर सकते हैं। If you are a buyer तो दो टाइप की एंट्री हो सकती है, कॉल बायर के लिए, एक पुट बायर के लिए, दोनों देख लेते हैं। एक दो इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं यहाँ पे बता दूं, जो ये लेवल्स हैं स्पॉट के लेवल हैं, फ्यूचर के लेवल नहीं है। जब भी, भी इनमें एंट्री बनती है आप या तो फ्यूचर्स में ट्रेड ले सकते हो या options में ले सकते हो। options में कौन सी स्ट्राइक लेनी है अगर आपके मन में ये सवाल है तो आप एट द मनी ले सकते हो if you are an risky trader. और अगर आप थोड़ा सा बैलेंस अप्रोच अपनाना चाहो तो जस्ट आउट द मनी या उसके बाद वाली आउट द मनी के साथ जंप कर सकते हैं, ठीक है। ये थी पहली चीज़। अब देखते हैं लेवल्स। तो अट्ठारह हज़ार से अट्ठारह हज़ार फोर्टी नाइन के ऊपर ओपन होती है, सस्टेन करती है, तो अट्ठारह डेढ़ सौ और अट्ठारह ढाई सौ से टू सेवेंटी नाइन का जोन हमारा टारगेट होगा, ठीक है। यहाँ पर सस्टेन वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब है एक पंद्रह मिनट की कैंडल ऊपर क्लोजिंग देके सस्टेन करने लगे, या एक तीस मिनट की कैंडल ऊपर क्लोजिंग देके सस्टेन करने लगे।
तीस मिनट की कैंडल के साथ ज़्यादा भरोसा है। अठारह डेढ़ सौ के ऊपर ओपन हो सस्टेन करे तो अठारह दो सौ और अठारह ढाई सौ से टू सेवेंटी नाइन का जोन हमारा टारगेट होगा। अठारह ढाई सौ से टू सेवेंटी नाइन का जोन आ रहा है, इसके ऊपर ओपन हो सस्टेन करे अठारह चार सौ और पाँच सौ हमारे टारगेट होंगे। या nifty गिर के आए, कोई बुलिश सिग्नल बनाए अट्ठारह हज़ार से अट्ठारह हज़ार फोर्टी नाइन के जोन में कॉल बाय करेंगे, अट्ठारह डेढ़ सौ पहला, अट्ठारह ढाई सौ से टू सेवेंटी नाइन का जोन दूसरा टारगेट होगा। सत्रह नौ सौ पे आए, कोई बुलिश सिग्नल बनाए, अट्ठारह हज़ार से अट्ठारह हज़ार फोर्टी नाइन का जोन पहला और अठारह डेढ़ सौ दूसरा टारगेट होगा। सत्रह साढ़े सात सौ पे आए, कोई बुलिश सिग्नल बनाए तो सत्रह नौ सौ पहला और अट्ठारह हज़ार से अट्ठारह हज़ार फोर्टी नाइन का जोन दूसरा टारगेट होगा। पुट कब बाय करें? अगर nifty ओपन हो अट्ठारह हज़ार से अट्ठारह हज़ार फोर्टी नाइन के नीचे और सस्टेन करे, सत्रह नौ सौ और सत्रह साढ़े सात सौ हमारे टारगेट होंगे। सत्रह नौ सौ के नीचे ओपन हो सस्टेन करे, सत्रह साढ़े सात सौ हमारा टारगेट होगा। या nifty राइज होके आए, अट्ठारह ढाई सौ से टू सेवेंटी नाइन का जोन आ रहा है, यहाँ पर कोई बेरिश सिग्नल बनाए, पुट बाय करेंगे, अठारह डेढ़ सौ पहला, अठारह हज़ार से अठारह हज़ार फोर्टी नाइन का जोन दूसरा टारगेट होगा। अठारह चार सौ पे आए, कोई बेरिश सिग्नल बनाए, again it's a clear cut put buy opportunity. अट्ठारह ढाई सौ से टू सेवेंटी नाइन का जोन पहला, अठारह डेढ़ सौ हमारा टारगेट होगा दूसरा। अठारह पाँच सौ पे ऐसा करती है, again it's a put buy opportunity. अठारह चार सौ पहला, अठारह ढाई सौ से टू सेवेंटी नाइन का जोन हमारा दूसरा टारगेट होगा। तो nifty के लेवल्स थे, हमें क्या करना है, बस इन लेवल्स के साथ स्टिक रहना है। जब हम लेवल्स के साथ स्टिक रहते हैं तो हमारे सही होने के चांसेस जो हैं वो एनहांस हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। अब banknifty की बात अगर हम करें तो फोर्टी टू फोर एट्टी फाइव से फोर्टी टू पाँच सौ का एक जोन आ रहा है, बहुत छोटा जोन है। बयालीस हज़ार का एक लेवल है, इकतालीस पाँच सौ का एक लेवल है। resistance आ रहा है बयालीस साढ़े सात सौ से बयालीस एट फोर्टी एट का जोन, तिरालीस हज़ार और तिरालीस पाँच सौ। If you are an option seller, चौवालीस पाँच सौ के ऊपर वाली कॉल सेल और चालीस पाँच सौ के नीचे वाली पुट सेल कर सकते हैं। और अगर आप रिस्क लेना चाहें तो यहाँ पे फोर्टी वन थाउजेंड भी कर सकते हैं। option selling में अनलिमिटेड रिस्क रहता है, इसलिए जो मैं स्ट्राइक सजेस्ट करता हूँ बहुत सेफ करता हूँ, जो आपको कम देंगी रिटर्न बट ऑलमोस्ट सेफ्टी के साथ देंगी। अगर आप ऑप्शन बायर है, बयालीस साढ़े सात सौ से बयालीस एट फोर्टी एट का जोन आ रहा है, इसके ऊपर ओपन हो सस्टेन करें, कॉल बाय करेंगे, तिरालीस हज़ार पहला, तिरालीस दो सौ चालीस दूसरा टारगेट होगा। तिरालीस हज़ार के ऊपर ओपन हो सस्टेन करे, कॉल बाय करेंगे, तिरालीस दो सौ चालीस, तिरालीस चार सौ नब्बे टारगेट होगा। या banknifty गिर के आए, कोई बुलिश सिग्नल बनाए, कहाँ पर, बयालीस चार सौ पिचासी से बयालीस पाँच सौ के जोन में कॉल बाय करेंगे, बयालीस साढ़े सात सौ से बयालीस एट फोर्टी एट का जोन पहला, तिरालीस हज़ार दूसरा टारगेट होगा। बयालीस ढाई सौ पे आए, कोई बुलिश सिग्नल बनाए, बयालीस चार सौ पिचासी से बयालीस पाँच सौ का जोन पहला, बयालीस साढ़े सात सौ से बयालीस आठ सौ अड़तालीस का जोन दूसरा टारगेट होगा। फोर्टी टू थाउजेंड पे ऐसा करें, again it's a call buy opportunity. Forty two two fifty पहला, फोर्टी टू फोर एट्टी फाइव से फोर्टी टू पाँच सौ का जोन दूसरा टारगेट होगा। या banknifty ओपन हो और सस्टेन करे बयालीस साढ़े सात सौ से बयालीस आठ सौ अड़तालीस के नीचे पुट बाय करेंगे। बयालीस फोर एट्टी फाइव से बयालीस पाँच सौ का जोन पहला, बयालीस ढाई सौ दूसरा टारगेट होगा। बयालीस फोर एट्टी फाइव से बयालीस पाँच सौ के जोन के नीचे ओपन हो, सस्टेन करे, बयालीस ढाई सौ और बयालीस हज़ार हमारे टारगेट होंगे। या banknifty राइज होकर आए, कोई बेरिश सिग्नल बनाए, कहाँ पर तिरालीस हज़ार पे पुट बाय करेंगे, बयालीस साढ़े सात सौ से बयालीस एट फोर्टी एट का जोन पहला, बयालीस चार सौ पिचासी से बयालीस पाँच सौ दूसरा टारगेट होगा। तिरालीस ढाई सौ पे ऐसा करें, again it's a put buy opportunity, forty three thousand पहला, फोर्टी टू सेवन फिफ्टी से forty two eight fifty eight का जोन दूसरा टारगेट होगा। तिरालीस पाँच सौ पे ऐसा करती है, again it's a put buy opportunity, forty three two fifty पहला, फोर्टी थ्री थाउजेंड दूसरा टारगेट होगा। ये banknifty के लेवल्स थे। हमें अगेन यही करना है, लेवल्स के साथ स्टिक रहना है। जब हम लेवल्स के साथ स्टिक रहते हैं तो हमारे सही होने के चांसेस जो है वो एनहांस हो जाते हैं। लास्ट है फाइनेंशियल nifty, कल इसकी एक्सपायरी है। support है अट्ठारह पाँच सौ और साढ़े सात सौ पे, resistance अट्ठारह नौ सौ और उन्नीस हज़ार से उन्नीस हज़ार सोलह का जोन। पुट सेल कर सकते हैं अट्ठारह सात सौ के नीचे वाली, या कल एक्सपायरी है थोड़ा सा सेफ प्ले कर सकते हैं क्योंकि बड़ा गैप अप दिख रहा है, तो उन्नीस हज़ार सौ के ऊपर कर सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पर आप साढ़े सात सौ रख सकते हैं, तो उन्नीस हज़ार सौ के ऊपर और अट्ठारह सात सौ के नीचे, क्योंकि जहाँ तक नाइन्टी परसेंट पॉसिबिलिटी है। कल का सस्पेंस यही है कि वेदर उन्नीस हज़ार के ऊपर एक्सपायर होगी या नीचे। अगर आप ऑप्शन बायर हैं अट्ठारह नौ सौ के ऊपर ओपन और सस्टेन करें तो उन्नीस हज़ार से उन्नीस हज़ार सोलह का जोन आपका टारगेट होगा। उन्नीस हज़ार से उन्नीस हज़ार सोलह के जोन के ऊपर ओपन हो सस्टेन करें, उन्नीस हज़ार सौ ढाई सौ टारगेट होंगे। या फाइनेंशियल nifty गिर के आए, कोई बुलिश सिग्नल बनाए अट्ठारह साढ़े सात सौ के लेवल पे, कॉल बाय करेंगे अट्ठारह साढ़े आठ सौ पहला और उन्नीस हज़ार से उन्नीस हज़ार सोलह का जोन दूसरा टारगेट होगा। अट्ठारह छः सौ पे आए, कोई बुलिश सिग्नल बनाए, अट्ठारह साढ़े सात सौ और अट्ठारह नौ सौ टारगेट होंगे। अट्ठारह पाँच सौ पे ऐसा करें तो अट्ठारह छः सौ और साढ़े सात सौ टारगेट होंगे। या बैंक जो फाइनेंशियल nifty अट्ठारह सात सौ के नीचे ओपन हो सस्टेन करे, अट्ठारह छः सौ और पाँच सौ टारगेट होंगे। छः सौ के नीचे ओपन हो सस्टेन करें, पाँच सौ और चार सौ टारगेट होंगे। पाँच सौ के नीचे ओपन हो सस्टेन करें, अट्ठारह चार सौ और अट्ठारह ढाई सौ टारगेट होंगे। या फाइनेंशियल nifty राइज होकर आए, कोई बेरिश सिग्नल बनाए, कहाँ पे अट्ठारह नौ सौ पे पुट बाय करेंगे, अट्ठारह साढ़े सात सौ और अट्ठारह छः सौ टारगेट होंगे। उन्नीस हज़ार पे ऐसा करें तो अट्ठारह नौ सौ और अट्ठारह साढ़े सात सौ हमारा टारगेट होगा। तो ये हमारे लेवल्स थे। आपका काम सिर्फ इतना ही, इन लेवल्स के साथ स्टिक रहना है। जब इसमें एंट्री बने एंट्री करो, एग्जिट बने एग्जिट करो। मेरी श्योरिटी है मैक्सिमम ट्रेड आपकी प्रॉफिटेबल होगी। तो इसी विश के साथ कि आने वाला दिन आपके लिए प्रॉफिटेबल है, इस वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो पसंद आई हो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि हम ऐसी और वीडियो लेकर आएँ तो आपको पता चलते रहे। कोई सजेशन है कमेंट सेक्शन में उसे भी बता सकते हैं। साथ में आ, और भी कोई सजेशन हो इस क्या कि हम चीज़ों को और बेटर बना सके वो भी बता सकते हैं। तो इस विश के साथ कि आने वाला दिन आपके लिए प्रॉफिटेबल हो, वीडियो को एंड करते हैं। Thank you very much, happy trading.